महा भारतस्य शान्ति परवणः अस्मिन भागे भावताम सर्वेशाम अपी हार्दिकं स्वागतं अभिनन्दनम प्रिय चात्राह गत पाठे अस्माभी पठितम्यात भगवता वेदव्यासेन वर्निता वर्नास्त्रम व्यवस्था राग्यो देवत्वम अथच राजा युधिष्ठिरह शरतल्प गतं भीश्मं प्रच्छतियत कथं राज्यं प्रजास्च पालनियाह तदा भीश्मह तम बोधयती राज्या किम किम करनियं किंच नेती अथच राजा मंत्री सेनापतिही द्वारपालह अंगरक्षकस्च कीद्रसह स्यात अथ अध्यवयं अस्मिन पाठे पठिस्यामह यत राज्या कुत्र वासाह करनियाह कुत्र च नकरनियाह ग्रामानाम पुराणाम च सन्रक्षणं कथं करनियाह इत्यादी अध्यतन अस्माकं पाठनियाह बिंदवह संती राज्यो वासह राष्ट्र गुप्तिही राष्ट्र रक्षयाच राज्याह शासनं कर ग्रहनं सैन्य विजयाह अथच मात्रि पित्रि गुरु पूजा सत्या सत्य वरननं धनस्य महिमाच सर्वपर्थमं तरही राग्यो वासवर्णनं क्रियते तत्र युदिष्ठिरह प्रच्छति युदिष्ठिर उवाचा कथं विधंपुरं राजा स्वयमा वस्तुमरहती प्रियचात्रह एवं युदिष्ठिरेन भीश्मुपितामहा प्रष्टह कथं विधंपुरं कीद्र से पुरे कीद्र से नगरे कीद्र से ग्रामे कीद्र से स्थाने राजा स्वस्य आवासम निर्मातुम् शक्नोती अर्था अध्वा उसितुम् शक्नोती तदा भी सुपिता महा कत्यती समाजोत्षवसं पन्नम सदापूजित दैवतं वश्या मात्यबलो राजा तत्पुरं स्वयमावसेत यस्मिन नगरे पुरेवा समाजस्य विभिन्य उत्सवाह भवन्ती यत्र चा राजा सदैव पूजित दैवतं यत्र देवानाम सदैव पूजा भवती धार्मिक अनुष्ठानादी कारियानी क्रियंते अठ चा यस्मिन राज्ये यस्मिन इस्थाने वश्या मात्यबलो राजा राज्या मंत्रिनाह स्ववसे संती तत्र राजा स्वयम आवसेत आवासम कुरियात इति भावह अनंतरम कारी विभाजनम वयम सर्वेपी जानिमह एकह एव जनह सर्वाणी कार्याणी कर्तुम एव नशक्नोती अतह कार्याणम विभाजनम यदि क्रियते तरही वरम राष्ट्र गुप्तिम्च मे राजन राष्ट्रस्य वच संग्रहम विभीश्म पितामह कत्यती राष्ट्र गुप्तिही अर्थात राष्ट्रस्य रक्षणम कथम कर्णियं हे राजन राष्ट्रस्य वच संग्रहम कारणम राष्ट्रस्य एकस्य राज्यस्य अहम राजा अस तरही तत तदा राज कदापि संतुष्ट्हुतु नस्यात। तत्र कधियनती असंतुष्टा दुजानस्टा संतुष्टास्च मही भरताः। राजानह यदि संतुष्टा भुयु中共 तरही तेशाम नाशह भुवती। पुनाह अग्रे कतियती ग्रामस्या धिपतिही कारियो दस ग्राम्यस तथा परह अध्विगुणाया सतस्येवं सहस्रस्यच कारेत अत्रबहु सम्यक चिंतनम प्रदर्शितमस्ती ग्रामस्या धिपतिही कारियो एकस्य ग्रामस्य एकह अधिपति ही भवेत यथा एधानिम ग्राम प्रधाना भवती तस्य अपी निर्वाजन भवती अनंतरम विकास घंडस्य एकह अधिपति ही अर्थात राजा लगु राजा पुनह कतियती दस ग्राम्या सधापरह दस ग्रामानाम एकह अधिपति ही एकह राजा एकह दायत्वान कस्चन अधिकारी द्विगुणायाह सतस्य इवं एवं यथा दस ग्रामानाम करते एकह अधिकारी एकह राजा तथेव विम्षति ग्रामानाम करते तस्य दस ग्रामानाम पुनहा द्विगुणितं करणियं पुनहा सतस्य सत ग्रामानाम एक अधिकारी यदा जन्पदा धिकारी अत्र जिला धिकारी इती उच्चते सहस्र सिचकारेत एवमेव पुनहा सहस्र ग्रामानाम अपी एक अधिकारी भवेत सदा राज्यस्य सम्यक संचालनम संभवति अगरे ते किम कुरी हुँ तरी ग्रामे यान ग्राम दोशांस्च ग्रामिकह परिपालेत तान ब्रुयाद दस पाया शव सत विन्षति पायवे तरी यह एकस्य ग्रामस्य अधिपति हैस्ति अत्वा यह दस ग्रामानाम अधिकारी जन्पदा अधिकारी वा सह ग्रामे यान ग्राम वासिनह जनान ग्राम दोशांस्च ग्रामे ये दोशाह संति तत्र जलस्य संचालनम सम्यक भोति नवा कृषिकारियम सम्यक करियते नवा य यह तस्य ग्रामस्य साम्परतिक भासायं ग्राम प्रधान अहा तदा निन्तर भासायं ग्रामक भ्रामसी कहस्ître फिरुषच ग्रामस्य upp होते शेषट अधिकारि अस्ति साम्प्रतम् विकास खंड अधिकारी इती उच्चते तस्मई गत्वा निवेदयेत यह एकसि ग्राम अस्ति अधिकारी अस्ति सतू विन्षति पायवय यह दस ग्रामाणाम अधिकारी अस्ति सह स्वकियम जेष्ट अधिकारिणम् स्वकियम उच्च अधिकारिणम् य दस ग्रामाणाम अधिकारी जना सह विंसति ग्रामाणाम यह अधिकारी अस्ति तम गत्वा वृत्तम निवेदेत। सोपि विंसत्य अधिपतिर वृत्तम जनपदे जने ग्रामाणाम शत पालाय सर्वमेव निवेदेत। सोपी विम्सत्य अधिपतिर जनह यह विम्सति ग्रामाणाम अधिकारी अस्ती अधिपति अस्ती राजा अस्ती सह स्वकियं बृत्तम जन्पदस्य अधिकारी नहा पार्श्वे निवेदेत ग्रामाणाम सत पालाय सरुमेव निवेदेत यह जन्पदस्य अधिकारी अस्ती सह अधिकारी ग्राम पाल कह ग्रामाणाम सत पालाय यह अधिकारी यह जनहा शत ग्रामाणाम सतस्य ग्रामाणाम पालनम करोती तम उपेतिय सर्वं बृत्तम निवेदेत यद मम ग्रामे कथम का कर ग्रहनम राग्या किरते एतत परमावश्रिकमस्ति राजा प्रजानाम परिपालनाय कर ग्रहनम कुरियात इती वर्नितम अत्रवर्तते प्रागेवतु करदानम अनुभाष्य पुनह पुनह प्रागेवतु करदानम करणियं निष्येन दातव्यम इती प्रागेव उक्तम पुनह पुनह एक वारं पुनह बदामे इती भावा अस्याम आपदि घोरायां संप्राप्ते दारुने भये परित्रानाय भवताम प्रार्ठविष्य धनानिवह अस्याम आपदी आपत्ति समय घोरायाम घोर आपत्ति समय यथा प्राकृतिक आपदह समायांती प्राकृतिक आपदह देविक आपदह भोतिक आपदह कदाप्यागुंतुं शक्नवन्थी तद्रस अवसरेशु राजा कथ यती प्रजाभ्य ह्प्रजानाम पूरतह संप्राप्ते दारुने भै योधा भुकम्पादी नाम, निर्भिक्ष दुर्भिक्षा दी नाम, कारण तह, अतिवरिष्टि-अनावरिष्टि कारण तह, यत भवताम एव सन्रक्षनार्थम रक्षनार्थम भवताम एव यानि धनानि संती तानि कर रूपेण अहम प्रार्थि इस्चे अहम तेशाम धनानाम याचनाम करोमी भवंतह महियं तानि धनानि कर रूपेण प्रदाय अनुग्रहन नंतु इती सर्वे इदानिमपी एसा प्रक्रिया सर्वत्र प्रचलती करगरहनम कथम करणियम इती प्रतिपादयती व्यासा करगरहनम निस्चयन करणियम किन्तु कथम करणियम इती प्रश्ने किरते सती तत्र बदती अत्रबहु उत्तमं उदाहरणं प्रदर्शितम अस्ति भगवता वेद अभ्यासेन मधु दोहं दोहेद राष्ट्रम राजा राष्ट्रस्य जनैभ्यह यदि करग्रहनं करोती तरही कथम करणियं यथा मधु मक्षिकानाम समुहे बहु मधु इस्थापितम भवती मक्षिकाभी यदि कष्टि जनहा ततह मधु श्वीकर्तों इच्छती तरही सहकिम करोती पूर्वं सनैही सनैही प्रेम्ना हस्तेना मधु मक्षिकाः अपशारयती अनंतरं तत्र यद मधु अस्ती तत मधु स्वीकरत्य स्वपात्र इस्थापिती पुनस्च अन्यत सर्वं तत्हईव गने कोंат कि तत्रसुरक्षितम् स्थापित। ब्रहमर्वान्ण विपातैत् यदि वयम दत्रत्य ब्रेम्ण अत्हार्वं अत्वु मक्षिका नाम कृते आयम सब्द Kollegin अस्ती भग्वतावद्यद व्यासे ना अत्वयम Youtube आपवार्याम्हा अन मार्याम हा निश्पीप्द आ अधु प्राप्ते हैं असमाभियम् मधु गरहनाँ कुर्म कहा। नहीं को चता हैं नि उद खेक्षिन Also Be यथा धेनुह अस्ती धेनोह वत्सह ततह दुग्धम पिवती तदवद अत्वा कस्चिद गोपाल कह धेनोह दुग्धम दोगधी देनुम तो तत्र सह वत्सह अपि दुग्धम पास्यती इती हे तो हो किंचि दुग्धम तत्र तेजती अत्वा आनंदेन धेनोह इस्तनान न इस्तनानी न विकुट्टयती प्रेम्ना दुहती तथैव अत्र राग्या कर गरहणं करनियं प्रजाब्या यदि एक बारम एव यदि सतम रुपिकानाम आवश्यक्तास्ती वयं सहस्रस्य आचनाम करिश्यामह एक बारम जनह दास्यती परंतु यदा अग्रिम बारम वयं पुनह निवेदनम करिश्यामह तदा सह कृद्धो भुत्वा ततह पलायनम एव करिश्यती अनंतरम अग्रे पुनहा व्याग्रिव च हरेत पुत्रम अदस्ट्वा मा पते दिती यथा व्याग्रिव स्वकियं पुत्रम शिशुं एक स्थाना दुतियं स्थानं प्रति नयती मुखेना तरहिसा कथम अदस्ट्वा तस्य शावकस्य गले कुत्रचित ब्रणह नभवेत दंताह तत्रब्रणं नकुरिहू सा प्रेम्न जिहुआ मद्धे संस्थाप्य अथा आनंदेन व्याग्रिव स्वकियं शावकं इतस्ततह नयती तद्वदेव राजा अपी प्रजाभ्याह करग करहनम कुरियाद इती एवमेव व्याकरण तत्र वर्णानाम उच्चारण प्रसंगेपी केचन तत्र व्याकरणाचारियाह पूर्वाचारियाह वर्णान प्रयोजये तद्वद वर्णान प्रयोजये ति एवम बदंती व्याग्री यथा हरेत पुत्रान दृष्ट्राभ् प्रजानाम जिग्यासादिकं शिक्षणियं अस्ति अत्र पद्यम प्रदर्शयति अप्रमादेन सिक्षेथाह क्षमाम बुद्धिम धृतिम मतिम भूतानाम सत्व जिग्यासाँ साध्वसाधु चसर्वदा राजा प्रमादम् परित fps खमा दानं शिक्षेथ बुद्धि वर्धनं कथम करिनेयं तद्षिक्षेथ्थ धृतिमं षिक्षेध् ज्यातों इच्छन्ति प्रजाह यत्किम अपी तत सर्वं साधु असाधुच उत्तमहपक्षः अनुत्तमहपक्षः सर्वदा अपी राग्या शिक्षणियं तस्य मनसिश्यात एवं बहु विस्तरेन उतत्थेन राजा मान्धाता प्रवोधितह इती तत्र वर्नितमस्ति शांति परवणी राजधरम परवणी तदेव ज्यानं यत्यानं राग्या उतत्थेन मान्धातु हु कृते प्रदत्तम् तदेव ज्यानं अत्र भीष्म पिता महेन युदिष्ठि यतियत युद्धम विनापी अन्यही उपायसी राजा विजयम प्राप्नए हु vie अर्थात केवलं युद्ध बलेन एव विजयश्य आकांग्षा नस्यात अधेनेव विजयम वर्धैद्वसुधाधिपह जगन्यमाहुर विजयम योयुद्धेन नराधिपह हे राजन युद्धम विना प्रेम्ना संधिम कृत्वा यदि कस्चिद वसुधा पतिही वसुधा दिपह राजा विजयं प्राप्नोती तरही तद सर्व स्रेष्ठम अस्ते किन्तु युद्धम कृत्वा यम विजयं प्राप्नोती जगन्य माहुहु। तम युद्ध कृतेना जयेना राज्याह जगन्यत्वं भवती सह उत्तमह नमन्यते कार्णम तत्र जन धन हानहिं भवती अनेके जनाह मिर्यंते अनेकाह सैनिकाह वीरिगतिम प्राप्नोती अताह युद्धास्य वर्जनम कृतमस्ति अत्र भगवता वेदव्यासेन। युद्धास्य वर्जनम कृति अत्र भगवता वेदव्यासेन। युद्धास्य वर्जनम कृति अत्र भगवता वेदव्यासेन। तत्र अंबरीशस्य उदाहरणं प्रियच्छति अंबरीशोहिना भागह स्वर्गम गत्वा सुदुर्लभं ददर्श सुरलो कस्थं शक्रेन सचिवं सह। हे राजन प्राचिनकाले अंबरीश नामकह कस्चिद राजा अभवत्य। सह प्रजायाह बहु शेवाम कृतवान अनंतरम इह लोके सुखं भुक्त्वा पश्चाद स्वर्ग लोकं प्राप्तवान तम सह तत्र सक्रस्य पार्श्वे अंबरीश राजा सक्रेन सह स्वकियं सचिवं सुरलो कस्थं दर्श। अंबरीश राजा स्वकियं सुरलोक अर्थात देव लोके स्थितम स्वकियं सचिवं सक्रेन सह उपविष्टम द्रश्टवान इती। शते अच्च अध्याये प्रतर्दन मैथिलयोह संग्रामसिवर्णनम बर्तते एकाधिक शते ध्याये जयार्थिनो राज्यानह कथम सेनाम नईये युह इती कथितम बर्तते। अत्र अग्रे राग्यह स्वर्ग गमनम पुनहा कथियती पदाति बहुला सेना द्रढ़ा भवति भारत रथाश्व बहुला सेना सुधिनेश्व प्रशस्यते हे राजन। यस्याम सेनायम रथाह तत्र रथेश्व अग्रे कथित अश्वानाम स्थितिर भवति कथित ब्रशभानाम कथित गजानाम कथित उष्टानाम अपिद्रश्यते। तत्र रथाश्व बहुला सेना अश्व युक्ता सेनातु सुधिनेश्व अर्थात येश्व दिनेश्व ब्रश्टिह नभवति येश्व दिनेश्व एव प्रशस्यास्ति उत्तमास्ति। एवं कृते अग्रिमेच अध्याये वीराणाम विशय लिखती लिखितमस्ति यत वीराह कीद्रशाह स्युह। महाशूराह महाबलाह इत्यादि। ये सेनायम सैनिकाह भवंती ते निश्चेन वीराहत भवंतियव तरही ते महावीराह भवेयु हो महाशूराह भवेयु सम्मुखे सत्रुम द्रिष्ट्वा पलायनम न कुरियु हो इति भावा सेनायाह विजयस्य चर्चा महाभारतस्य शांति परवणी राज धर्म परवणी अगरे सतस्य सत अध्यायनम अगरे कस्याह सेनायाह विजयाह भवती कस्यास्य नभवती इति वर्णितम वर्तते तत्र भगवान वेदव्यासा लिखती जीवितम संत्यजंतेके धन लोभ परा नराह नजीवितार्थम मन्यंते पुरुशाही धनादृते पश्यतेशाम क्रपणताम पश्यतेशाम अबुद्धिताम अदुर्भे जीविते मोहाद अर्थ तृष्णाम उपास्त्रिताह अर्थात यस्याह सेनायाह विजयाह भवती सा लुब्धा नभवती स्वकियान प्राणान अपी पणी कृत्य युद्धम करोती तदा एव विजयाह भवितुम अरहती कथयती जीवितम संत्यजंते की धनलो परा नरा ये जनाहा लोभिनह संती अत्यधिकं धनम अर्जयतों इच्छंती ते स्वकियं जीवनम अपी धनस्य कृते संत्य जंती केचन राष्ट्राय अर पयंती नजीवितार्थम मन्यंते जीवितस्य अर्थम एव नमन्यंते ते जनाहा रिते धनात अर्थात तेसाम बुद्धव जीवनस्य अर्थम एव धनम जीवनस्य अन्यहा कोपी अर्थाह नास्ती रिते धनात धनमस्ती तरी जीवनमस्ती यदि धनम नास्ती तरी जीवनम नास्ती केवलं धनं एव सर्वं इति ते मन्य मानाह राष्ट्रम परित्य जंति पस्य तेसाम कृपणताम पस्य तेसाम अबुध्धिताम तेसाम मुर्खत्वं पस्यंत भवंताह तेसाम कारपण्यं कृपणताम अत्र पस्यंत इति कथियति भगवान वेद व्यासह अध्रुवे जीविते मोहात कारणम जीवनम सुस्थिरम नास्ति श्वह मम मृत्यु भवेत न भवेत परश्वह अहम जीविश्यामी न जीविश्यामी इति वयम न जानि महा एतत सर्वं किमपी निश्चितम नास्ति अतह अध्रुवं अध्रुवे जीविते अनिश्चिते जीवने मोहात जनाह किम अर्थ त्रश्णाम उपास्त्रताह धनस्य प्रष्टे इतस्ततह धावंतह द्रश्यंते इती कथनस्य विप्राया मात्रि पित्रि गुरु पूजा यथा पूर्वस्मिन भागे अपि अस्माभी ही पठितमे वासीत अस्मिन विशे सर्वत्र शांति परवणि यत्र तत्र लिखितमस्ति सर्वेशाम सेवा जेष्ठानम सेवा करनिया अत्रापित अथे युदिष्ठिरो भीस्मम प्रिच्चति स्रेष्ठ धर्म विशे यद हे पितामह कह धर्मह सर्व स्रेष्ठह धर्मह अस्तिती किम कारियं सर्व धर्माणां गरियो भवतो मतं एवं प्रिच्छति हे राजन सर्वधर्मानाम गरियह स्रेष्ठह उत्तमह भवतह मतानु सारेणा किम कार्यमस्ती तद बदतु तदेव कार्यमहम करतु मिच्छामे तदा भीसु पितामह उत्तरती माता पित्रोर गुरु नाम्च पूजा बहु मता ममा एकस्याम एव पंक्तो उप्रश्ण से उत्तरम माता पित्रोह गुरु नाम्च मातु हु पूजा पितु हु सम्माननं गुरु नाम्च मानं सम्माननं पूजा तेशाम पूजाच मम बहु पिता यग्निर गार्ह पत्यों माता अग्निर दक्षणह स्मृतह गुरु राहवनी यस्तु साग्नित्रेता गरियसी कत्यति पुनहा पिता यग्निर गार्ह पत्यों पिता तू गार्ह पत्यह अग्निह अस्ति माता दक्षणह अग्निह अस्ति गुरुष्च आहवनी यहा अग्निह अस्ति तो साग्नित्रेता गरियसी इति अग्नित्रयम एव सर्वस्रेष्ठम अस्ति एवम एव पित्र वृत्या त्विमं लोकम मात्र वृत्या तथा परम अब्रम्म लोकम गुरोर वृत्या नित्यमे वचरिश्यसी हे राजन पित्र वृत्या यदि कहसित पितुह सेवाम करोती सततम तरी सह इमं लोकम प्राप्तुम सकनोती लोके यानि सुखानी संति ते साम उपभोकम करतुमा रहती मात्र वृत्या तथा परम यदि अपरम लोकम कहस्चित प्राप्तम इच्छती सह मात्र वृत्या प्राप्तम इच्छती मातोह सेवया अपरम लोकम प्राप्तम इच्छती मृत्योह अनंतरम अतचा ब्रह्म लोकम गुरोर बृत्या यदि कहसित ब्रह्म लोकम प्राप्तोम इच्छती तरिश गुरोह सेवाम कुरियात गुरु बृत्याच ब्रह्म लोकम प्राप्तोम नित्यमेव चरिश्यसी नित्यमेव प्राप्ष्यती इतियम भावह अर्थात ए सर्वेपि जानी महायेव माता एव प्रथमा शिक्षिका भवती बालकस्य तस्याह मुखात एव भाषाह शिशुहु शिक्षयती अत एव शिशुहु मात्रि भाषा इती उच्चते मातुहु मुखात शुरुता भाषिताच या भाषा सा मात्रि भाषा अत हमाता एव सर्वम पि उत्तमं शिशुं शिख्षयति पित्रिन दसतु मातेका सर्वाम वा पृतिवीम पि गुरुत्वेना भिभवती नास्तिमा तृसमो गुरु हुँ भगवान वेदव्यासा कतियति पित्रीन दस तु मात एका दस पितरह एकस्मिन भागे एका माता सर्वामवा पृतिवीम अपी यदी एकस्मिन पार्षवे मातु हू स्थानमस्ती मातास्ती अत्र निखिलापी पृतिवी तथापी मातु हू जेश्ठत्वं गुरुत्वे न अभिभवती नास्ति मात्र समो गुरुहू एकस्मिन भागे दस पितरह निखिलापी पृतिवी अपरेश्वन भागे एका केवला माता सापी जेश्ठा गुरुत्वे न अभिभवती अताह नास्ति मात्र समो गुरुहू एतसमात कार्णार मात्र समाना काप लोकेशमिन। में मती मात्रितस चापी गुरु हु शेष्टाह जेष्टाह भवती इती कथनस्य अभिप्राया पुनहां अग्रे कथ्यती गुरु नामें वैसिस्टिम प्रतिपादियन आचार्य शिष्टाया जातिही सादिव्या साजरामरा आचार्यानम माता पित्रोह मातुहु गर्भात शिषोह जन्मभवती सा जन्मदात्री जननी इती उच्चेते पिता पालनम पोषणम तसे शिक्षणम करोती अताह पिता सह जन्मदाता अस्ति परन्तु आचार्यह शिष्यम आचार्यह क्रुणते गर्भ मनता आचार्यह अन्ते वासिनम यह अन्ते वासिनम शिक्षयती अन्ते वासिनह सा जातिही आचार्य शिष्टा जातिही सा दिव्या जातिही भव्या जातिही सा अजरा जातिही अमरा जातिही अजरा अर्थाद जन्मन भवती आमरा आथा यह कदापी ननश्यती सदैविति इस्ठति लोके श्मिन अताह आचार्यस्य अपी महात्मयम अत्र भग्वता वेदभ्यासेना शांती परवणी राजधरुम परवणी विश्थरेण वर्णितमस्ति अत्र केचन शलोकाह दत्ताह संतिमया गुरोर म पुनह कत्यती विद्याम सुरुत्वा ये गुरुम्नाद्रियंते प्रत्यासनम् मनसा कर्मनावा यतेवते गुरु भिर्भावनियास तथा तेशाम गुरव प्यर्चनियाह कत्यती ये गुरुभ्या ज्यानम प्राप्य विद्याम सुरुत्वा गुरु नाम समाधरम नकुरुमंती तेशाम सम्माननम नकुरुमंती प्रत्यासनम् मनसा कर्मनावा मनसा वाचा कर्मना गुरु नाम सेवाम सुस्रुसाम मान सम्माननम नकुरुमंती तरही तेही कर्णिय किम यथेव ते गुरुभिर भाव नी आहा यथा गुरुभिर भाव नी आहा यथा गुरुभिर भाव नी आहा यथा गुरुभुते तान पुत्रवत मन्यते मन्यते तद्वद एवत तैही अपी गुरवह अर्चनी आहा सदैव पित्रिवत पूज नी आहा इत्यम भावह शिष्यानाम अपिकर्तव्यम गुरुनाम अपिकर्तव्यम अत्रवणितमस्ती गुरवोर्चैतव्यास्च पुरानम धर्वमिच्छता प्राचीनम धर्मम यदिवयमिच्छामहा धार्मिकम भवितुमिच्छामहा तरियास्माभी किम करनियम गुरवह अर्चैतव्याह गुर गुरु नाम पूजा विधेया, गुरु नाम सुस्रुशा करणिया, गुरु नाम सेवा करणिया, गुरवह एव अस्मान सनमार्गम उपदेक्षंति अताह गुरवह अर्चनिया, इती कतियती, पुनहा कतियती, मात्रितह पित्रितस्चैवा तस्मात पूज्यतमो गुरु हु, अब मात्रितह पित्रितस्चैवा, मातुह शेवा करणिया, मातुह पूजनम, पितुह पूजनम, किन्तु ततह अपी उपरी यसिस्थानम सह गुरु हु, तस्मात पूज्यतमो गुरु हु, तसमा गुरोह स्थानम सर्व पर्यास्ती अता गुरोह पूजनम करनियम। पुनह एतावदेव नहीं। अगरे पुनह कतियती माता नैव पिता नैव याद्रिसह ताद्रिसो गुरुह। कारणम माता पिता जन्मना तस्य बालकस्य शिसोह। जन्म दातारह भवंती किन्तु गुरुह। ज्यानेन तस्य नवाम श्रिष्टिम करोती अताह माता नैव पिता नैव याद्रिसह ताद्रिसो गुरुह। अगरे कच्यती सत्या सत्य वर्णनम कथम धर्मे स्थातु मिच्चन नरो वर्तेत भारत कस्मिन काले वदेत सत्यम कस्मिन काले नृतं वदेत अत्र कथियती धर्मे स्थातुम इच्छतियह सह नरह कथम वर्तेत तेन कीद्रिसह व्यवारह करणियह हे राजन। अठ जा शह जनहा कश्मिन काले सत्यम बदेत अकश्मिन काले चा मिथ्याम बदेत असत्यम बदेत कारणम सर्वत्र सत्यमयु वक्तव्यम इत्यपि नास्ति सर्वत्र असत्यमयु वक्तव्यम इत्यपि उत्तमम नास्ति अतहा भीश्मह उत्तरति सत्यस्य वचनम साधु नसत्य सत्याद विध्यते परं सत्याद परं किमपी उत्तम नास्ति लोकेश्मिन अतह जनेन सत्यम एव वकतव्यं किन्तु आगरे पुनहा कथियती भवेत सत्यम न वकतव्यं वकतव्यं अनृतं भवेत यत्रा नृतं भवेत सत्यम वाप्या नृतं भवेत अत्र तेन कसित मस्ती कुट्रचिद सत्यम वक्त व्यम न भवедत अत्र सत्यम वक्त विनास्त यदि सत्यम वधिश्याम चेत आनेह ही भवित महरती अतहाँ तत्र वक्त व्यम अनृतं भवेत राज्या बुद्धिमान जनेनHYचा अग्रे चालनियम कारणम की मस्ती अन्यत रूकत मस्ती के नापी सत्यम भुयात प्रियम भुयात नभुयात सत्यम प्रियम यथा कस्चिद जनहा हस्ते परसुम ग्रिहत्वा कंचिद जनम हंतुम तस्य प्रिष्टे धावती अग्रिमाह यम हंतुम जनाह धावती सहा आगत्य अस्माकं ग्रहम बदती त्राहिमाम त्राहिमाम रक्षमाम पृष्टताह सहा आगत्य अस्मानेव पृच्चती एकाह जनाह यह इताह गच्चतीस्मा सहा भवता दृष्टहवा अहम तम हंतुम इच्छामे तरी तस्मिन काले यदि आहाम् सहमं गृहे सरनागता अत्रति ष्ठति भवान हंतुम शकनोती इदी वदिश्यामहा तरी शहा तस्य हननम करिश्यति तरी तत्र सत्यसिय भकतव्यम नास्ति तत्रतु असत्य भाशनम अपी सत्य वत एव तस्य प्राण रक्षाय अस्माभि असत स्योपयोगह करने यहाँ, सरवत्रणा धारनात धर्म मित्याहुर धर्मेन विध्रता प्रजाहुर्म धारनात यम वःम धारनाम यस्य이다 धारनम कृते यानि कर्माणिवयम कुर्महा तत सर्वं धर्मां तरगतम आयाती धारनात धर्म इत्याहु धारनम क्रियते तसमत कारणात एव सह धर्माह इती कथ्यते तेन धर्मेन एव प्रजाह धार्यंते विध्रताह प्रजाह इती कथनश्य विप्राया। अग्रे अत्र सिंग जम्बुक कथा समायाति एक पुरीका नाम पुरी ऐस्ति तत्र करिक पौरिक नाम कह राजा सह। शापाथ जम्बुक कह संजात हस्ति अरन्य वसति एकस्य सिंधस्य मंत्री शह नियुक तहा ह। मानसम नचोरियती तथापी तत्र आरोपह अस्ति तसी कथाम पौरिक नाम कहा राजा आसीत रिशिही शापम दत्वान तस्य सापात सह जंबु कहा भुवत अरंडे वसतीसमा किन्तु प्राचेन पूर्व जन्मनी राजा आसीत धार्मे कहा आसीत इती कारण तह सह बहु धार् मानसाधि भक्षणम नकरोतीसमा अन्ये ये जंबु कहा आसन सिंगादयाहते सर्वे मानसाधि भक्षणम कुर्वनतीसमा तम द्रिश्टवाते तसमै इर्षंतीसमा दुहियंतीसमा कुरुध्यंतीसमा सह जंबु कहा एकदा उक्तवान किमर्थम भवान महियं कुरुध्यती थे उक्तवान नहीं भवान मान्श में उन्मखादती असमा कम जाते हैं अप्माननम करोती तदा सहंबुका हुक्तवान अहं राग्या पार्श्वय गत्वान निवेदरम करोती सिंगहा सी पार्शय गत्वान सिंगहा तसे धार्मिक भावन विलो की तम स्वा निकतस्थम मंत्री पदम दत्वान मंत्री रुपेण तम नीयो जित्वान सहा इधनेम अरण्यस्य राग्याह सिंगह सी मंत्रिय भवत शिंगह इतस्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्य ग्रहे मान्शं सहचोरी इत्वाइश्थापित्वान अस् newborn दंत्या॥ तदा सह सिंगाह एकदा गत्वा स्वा मंत्र नहा जंबुकस्य ग्रहम गत्वान तत्र मान्षम द्रिष्टवान तस्य महान क्रोधा सह आगत्ति जंबुकं प्रिष्टवान भवान तु उक्तवान अहम मान्षम नखादामी किंदु भाउता ग्रहे अहम मान्षम राष्ट्रे सर्वत एताद्रसाह जनाह ये मिथ्या रोपेन अन्यान इतास्ततह कुर्वंती तरी ताद्रसेशु जनेशु विश्वासहक न करनी यहा तो राग्याह कर्तव्यमस्ती यत सह तस्य प्रकरनस्य मूलं ज्यात्वा एव कार्यम कुरियाद अत्र उदाहरणम कथियति पुनाह जंबुकह अमान्स भक्सी अन्ये ये पशभासंती ते मिथ्या वादेन तंपीड जन्ती तदा सह जंबुकह कथियति तलवत द्रस्यते व्योमा खद्योतो हविवाडिव नचय वास्ति तलं व्योमनी नखद्योते हुतासनाह बहुत्तमं पद्यमिदं साम्प्रत्मभी प्रासांगीकमस्ती सर्वत्र निखिलेविधरनी तले इतस्य प्रासांगीकता अस्माभीही द्रिष्टुम सक्केते कत्यति यह यद नास्ती सह तद्वत द्रिष्यते किन्तु यह तद्वत द्रिष्यते सह तत्तु नास्तियेव अत्त्र अस्पस्थाली भवती तदवद व्योम गगनम आकासाह द्रिश्चते किन्तु अतचा खद्योतों हभिबाटिवा एका खद्योतों कीटाह भवती यहां रात्रिकाले शीतकाले धनिमकृत्वा डयते तस्य शरीरे अग्निरिव ज्वलती वयम हस्तेन ग्रिहित्वा तो अनंत्रम उत्तरती नचय वास्ति तलम व्योमनी आकाशे तलम नास्ति नच खद्योते हुतासना हुतासना अग्नी खद्योते अग्नी नास्ति किन्तु तदवद द्रिश्चते अतह राग्या अत्रकिम करनियें असत्या सत्य संकासा सत्या सत्य दर्शिनह द्रिश्चंत अतहक राजा सर्वत्र परीक्ष्णं कुरियात यद सत्य नास्ती तत्य वत द्रिष्य ते किन्तु यद असत्य वस्ती तत्य वत द्रिष्य ते एतस्मात कारणात राज्या तत्रपरिक्षुनम आवश्यकम उक्तम अपि असत्या सत्य संकाषा सत्या सत्य दर्शिनह दृष्यंते विभिधा भावास तेसु युक्तम परिक्षणम इती। एवं अगरे सुनकस्य विश्वस नीता विशेवर्णनम आयाती एवं सुनासमान भृत्यान स्वस्थानेयो नराधिपह नियो जयतिक्रत्येशु सराज्य फलमस्नुते यथा कुक्कुरह स्वकियं दायत्वं सम्यक्त्या निर्भहती तद्वद एव ये भृत्याह संती सेव यह नराधिपह राजा स्वकारियसु नियो जयति तस्य राज्यम फलम प्राप्नोते उद्योगस्य माहत्म्यम उद्योगेन सर्वं प्राप्यते इत्युक्त्वा उद्योगम एव कर्तुम प्रेरियति राजानम विद्यातपोवा विपुलंधनम्वा अर्थात सर्वम अपी व्यवसायेन उद्योगेन प्राप्तुम सक्यते अतह भवान व्यवसायम उद्योगम करोतु इति भावा आशायाह वर्णरं करोती शीलं प्रधानं पुरुषे कथितं ते पितामह कथम आशा समुत्पन्ना याचसात द्वदस्वमे आशायाह उत्पत्तिही कथम अभवत इति प्रिष्टे सती भीश्म पितामह उत्तरती आशाम महत्तरामन्ने परवदादपी सत्द्रुमात आकाशादपी वाराजन अप्रमे येव वापुनह हे राजन इयम आशा द्रुम समेत द्रुम सहित परवदादपी महत्तरावर्तते आकाशादपी उत्चा महत्तरावर्तते अस्याह मापनम अपि कर्तुम नशक्यते अर्थात आशायाह कोपि अन्तह नास्ति अनन्तेयम यथा काचित ब्रद्धा इस्तरी मम पुत्रह स्यात मम पुत्रह उत्पर्णा भवतु इत्यासाम करोती व्यर्थ रूपेणेव। यथा धनिनाम धनासा धनिकाहसंती इतोपी धनम आगचे इतोपी धनम आगचे तेशाम धनासा एता दृष्यह आशाह अत्रक्रिशाह आशाह मित्रहीन राग्यों गतिही राजधर्म पर्वनहां अंतिमें अश्टाविनसत्यदिक सत्तमे अध्याये युदिष्टिरो भीमं प्रिच्चतियत यसी राग्याह नैके सत्रवह संती मित्राणी चा नसंती तस्य राग्याह का गतिर भवे दिती मित्रही प्रहीय मानस्य बहु अमित्रस्य का गतिही राग्याह संक्षीन कोशस्य बलहीनस्य च भारत यसी राग्याह कोशस्य धनम समाप्तम यसी राग्याह बलमर्धाद सेना सैनिकाह सर्वे गताह केचन युद्धे मृताह तस्य गतिहिका तदु तरती भीष्मो यत धर्मस सी पालनम प्रजायाह सेवा धनश से संचयस्च तेन राग्या करणियामिती तदा येवतस्य मित्राणाम निर्मानम भथी अर्थात अत्र कोश बलं मूलं कोश बूलं कोश मूलं पुनर बलं कोश ची वर्धनाय शेना येव कार्यम करोती यदि शेना नास्ति तरी कोश येव भवतम ना रहती अत्हा कोश स्य सेनायास्य आवशक्ता नून मेभवती तन्मूलं सर्व धर्वाणां अत्हा धनू मूलापुणापुनापुणा हाप्रजायाः अपि आवशक्ता स्ति यदिदम द्रस्यते वित्तम प्रत्व्यामिह किंचन ममेदम्स्यान ममेदम्स्यात इत्ययम कांग्षते जना प्रत्व्याम यत्किमपि वित्तमस्ती राग्या तस्य संग्रहा कथम करनिया इत्युक्ते सती वदती ममेदम स्यात, ममेदम स्यात, एदम पी मम स्यात, सर्बं वित्दं ममेव स्यात, इती एवं प्रकारेन राग्या धनस्य संग्रहा करनी यहाँ, कारणम कोशे बहु धनम भवती चेद राजा कीम पी करतुम सकनोती, धनस्येव महत्तुमस्ती, दानेन कर्मना चान्य तपस शांति परवण राजद्वण परवण अंते धनस्यम् सेव महवानं वदती भीश्व पिता महाँ इत्तम एवं अत्र राज धर्म परवनहा शमाप्तिरिश्यात अनगम दुर्बलं प्राहुर धनेना बलवान भवेत सर्वं धनवताह प्राप्यं सर्वं तरति कोशवाद अर्थात यहा अनगम दुर्बलं प्राहु यसे पार्ष्वे धनम नास्ती तम्तु दुर्बलं कतियं सुर्वान बहुट से मातब है, साँ जनह घसका अर्फ, कुश्वान अर्थ मैं, अ, सलाई, सुर्वा जनह एव कारणम तत्र भरत्र हरना पिंग्तं यस्यास्ति विट्थम्सनराः कुलीनहा यसिपार्षे विट्थमस्ति सहॉय जनहा brings apply this अस्मिन पाथे अस्मा भी ही राज्याह कर्थव्या नाम विशे राजधर्मा नाम विशे अत्र संक्से पेन पठितं भीश्म तत्र शांति पर्वनी राजधर्म पर्वनह एशः अन्ति महभागह आशीत यत्र अन्ते राग्याह कर्तव्या कर्तविविशे सत्यस्य महिमानं तत्र बढ़नितं अन्तेच धनस्य महिमानं कोशस्य महिमानं शैन्निबलस्य महिमानं उक्त्वा भगवता बेदव्यासे न राजधर्माह बढ़निताह शेशं अग्रिमे भागे वयं आपत धर्म पर्व विशे पठिस्यामह